Netherlands को हरा के Nepal Team POINTS TABLE में हुआ बहुत बड़ा फायदा और Nepal Team फाइनल में अपना जगह बना लिया गाइस, जो कि POINTS TABLE के में बहुत बड़ी खुशखबरी Nepal Team के लिए और नेपाल फैंस के लिए। जिस हिसाब से Nepal Team ने आज Netherlands को गाइस हराया, छह विकेट से हराया और Nepal Team के लिए बहुत बड़ा POINTS TABLE में हुआ फायदा, क्योंकि Nepal Team लगातार हार के आ रहा था, लगातार दो मैच हारा हुआ था, लेकिन Nepal Team जिस हिसाब से नमीबिया को कल हराया, जिस हिसाब से आज Netherlands को Nepal Team ने हराया, उसकी वजह से Nepal Team ने अपना जगह बना लिया फाइनल में और POINTS TABLE में Nepal Team को बहुत बड़ा फायदा हुआ गाइस। Nepal Team जिस हिसाब से गेंदबाजी आज किया, प्रदीप जीसी, करण केसी, SompalKami और हमारे जो कुशल मल्ला जिस हिसाब से गेंदबाजी किया, लाजवाब गेंदबाजी किया यार। आज समझ में नहीं आया Netherlands के बल्लेबाजों को कैसे हम उनके खिलाफ बैटिंग करें। जिस हिसाब से आज हमारे प्रदीप जी ने तीन विकेट लेके दिए, करण केसी ने दो विकेट लेके दिए, कुशल मल्ला ने दो विकेट लेके दिए और 120 रन में पैक कर दिए थे Netherlands के बल्लेबाजों को, Netherlands के टीम को। उसके बाद जिस हिसाब से हम बल्लेबाजी करके छह विकेट से हम जिस हिसाब से मैच जीते, rohitpaudel जबरदस्त बल्लेबाजी किया, उसके बाद Gulsan Jha ने जबरदस्त बल्लेबाजी किया और POINTS TABLE में Nepal Team दूसरे नंबर में पहुंच गया गाइस, जो कि Nepal Team इसलिए दूसरे नंबर में पहुंच गया है क्योंकि नंबर वन में नहीं पहुंच पाया, इसलिए नहीं पहुंच पाया क्योंकि Netherlands था, उनका रन रेट अच्छा था, इसकी वजह से Nepal Team फर्स्ट नंबर में नहीं पहुंच पाया। कोई बात नहीं, Nepal Team फाइनल में अपना जगह तो बना रहा है, बना लिया या बना रहा तो है कम से कम, क्योंकि आज Netherlands को Nepal Team ने हरा दो पॉइंट मिला, कल भी नमीबिया को हरा के दो पॉइंट मिला, चार पॉइंट के साथ Nepal Team दूसरे नंबर पे है। पहले पॉइंट में चार पॉइंट के साथ गाइस Netherlands पहले नंबर पे और नमीबिया गाइस तीन मैच खेला हुआ, दो मैच हारा हुआ और एक मैच जीता हुआ, जो कि दो पॉइंट के साथ तीसरे नंबर पर बना हुआ है। अगर Nepal Team को फाइनल पहुंचना है, अगर Nepal Team फाइनल पहुंच रहा है तो नमीबिया को कल हारना जरूरी है। अगर नमीबिया को कल फाइनल पहुंचना है तो Netherlands को बहुत बड़ा मार्जिन से जीतना पड़ेगा, Netherlands को हराना पड़ेगा नमीबिया को, तभी जाके ये दोनों में से कोई ना कोई फाइनल पहुंचेगा। अगर Netherlands नमीबिया को हरा देगा तो Nepal Team ऑटोमेटिक फाइनल पहुंच जाएगा और और Netherlands अगर हार जाता है तो गाइस POINTS TABLE देखा जाएगा तो POINTS TABLE ने, Nepal Team दूसरे नंबर पर बना हुआ है, तो हो सकता है कि Netherlands और नेपाल का फाइनल मुकाबला हो अगर रन रेट देखा जाएगा तो। अगर कम रन से जीता, अगर Netherlands अगर कम रन से जीता नमीबिया तो POINTS TABLE देखा जाएगा। अगर Netherlands जीत भी गया तो सीधा सीधा नेपाल और Netherlands का फाइनल होगा। अब कल क्या होगा, कौन जीतेगा कौन हारेगा, उसके बाद तय करेगा कि नेपाल किसके साथ फाइनल खेलेगा या Nepal Team फाइनल खेल पाएगा नहीं खेल पाएगा। अगर Nepal Team को फाइनल खेलना है तो कल Netherlands को जीतना है। अगर Netherlands नमीबिया को फाइनल खेलना है गाइस तो नमीबिया को बहुत बड़ा मार्जिन से, बहुत ज़्यादा स्कोर से Netherlands को हरा के तभी वो फाइनल पहुंच सकते हैं, नहीं तो अदरवाइज Nepal Team फाइनल में अपना जगह बना लिया। Netherlands देखो तो अपना फाइनल में अपना जगह बना लिया। बिल्कुल कल बहुत अहम मुकाबला है, कल हम देखेंगे कौन जीतता है कौन हारता है। बिल्कुल हमारे लिए खुशी की बात है कि Nepal Team दूसरे नंबर POINTS TABLE में बना हुआ है। आज Netherlands को छह विकेट से हरा के लैंड कोई भी जीते, Netherlands जीते, अगर नमीबिया जीतता है तो Nepal Team क्वालिफाई कर सकता है फाइनल में, क्योंकि Nepal Team POINTS TABLE में दूसरे नंबर पर रन रेट भी अच्छा है और Netherlands का रन रेट भी अच्छा है। अगर Netherlands कल हारता है तो सीधा बाहर हो जाएगा, Nepal Team फाइनल पहुंच जाएगा। अगर कल नमीबिया हारता है तो नेपाल और Netherlands का फाइनल मुकाबला होगा। तो गाइस बहुत बड़ी खुशी की बात है, बहुत बड़ी खुशी की खबर है कि Nepal Team फाइनल में अपना जगह बना रहा है। चार पॉइंट के साथ Nepal Team दूसरे नंबर पर है। तीन मैच Netherlands खेला हुआ है, चार पॉइंट के साथ खाई फर्स्ट नंबर बना हुआ है। Nepal Team चार मैच खेला हुआ, दो मैच हारा, दो मैच जीता हुआ है, उसके वजह से चार पॉइंट के साथ Nepal Team दूसरे नंबर बना हुआ है। तीन मैच नमीबिया खेला हुआ है, नमीबिया गाइस एक मैच जीता हुआ है और दो मैच हारा हुआ है, दो पॉइंट के साथ नमीबिया गाइस तीसरे नंबर POINTS TABLE में बना हुआ है। तो गाइस आज तो लाइक सब्सक्राइब तो बनता ही बनता है, लाइक सब्सक्राइब करो और Nepal Team को शेयर करो, सपोर्ट करो, ज़्यादा ज़्यादा फैंस में वीडियो को शेयर भी करो कि Nepal Team POINTS TABLE में दूसरा नंबर बना हुआ है चार पॉइंट के साथ और Nepal Team फाइनल भी खेल सकता है। कल डिसाइड होगा Nepal Team फाइनल खेल रहा नहीं खेला, हमको लग रहा है कि हंड्रेड परसेंट Nepal Team फाइनल खेल रहा है नमीबिया से या Netherlands से।